केंद्रे मंत्री रुजोतरा दित्य सिंध्या के बयान के बाद तेलेकॉम कंपनियों में अफकॉस आक्शन आज दिखने को मिला है तरहसल मोबाइल टारिफ एक बार फिर बढ़ने के आसार तो दिख रहे हैं या नहीं यह एक बड़ा सवाल उभर कर आया है दूसरी तरफ एक हॉर्मास के पास चलते हैं हॉर्मास बताईए एचस बीसी क्या कहता है और किस तरह की अटकले बनी है क्योंकि कल के बयान के बाद मार्कित भर में वो चर्चा हो रही कि शार्द एक और टारिफ हाइक का इंतजार होना चाहिए यह हमारा और आपके लिए तो अच्छी खबर हरीदारी की राइक की है उन्होंने अपग्रेड करके और उन्होंने लक्ष्ट को उन्होंने बढ़ाया है 1325 से बढ़ाकर 1950 का लक्ष कर दिया है भारती एटल पर HSBC ने अब उनका यह कहना है कि वो उनकी जो EBITDA और EPS है भारती एटल की वो 16 फीसिदी और 78 फीसिदी के कैग से ग्रो कर सकती है Fy24 और Fy27 के बीच में अब यह किस तरह से होगा यह इसलिए होगा क्योंकि मोबाइल आर्पू में बढ़ात्री होगी उस वजह से उनसे फाइदा होगा सुनील भारती मितल काफी दफा यह कहते भी आ रहे है कि 300 रुपे की आर्पू होनी चाहिए sustainable basis पे जो वो होगा और एक broadband subscribers में जैसे आप कह रहे थी अगर वहाँ पर बड़ोत्री होगी उससे उसे फाइदा होगा उससे margins बढ़ेंगे और margins बढ़ेंगे तो उससे EBITDA और EPS को फाइदा होगा अब बारती Airtel ने काफी CAPEX करा हुआ है तो HSBC का मानना यह है कि CAPEX में कमी आएग 3,010 रुपे का उनका लक्ष है मगर उनका यह कहना है कि जो broadband opportunity है उसका फाइदा उठाने के लिए Jio जो है वो सबसे बहतर तरीके से placed है और उसका Jio को सबसे जादा फाइदा हो सकता है और यह यह भी कह रहे है कि Jio 45% का market share वितवर्ष 30 तक 45% का market share Jio का हो सकता है और अभी उनका market share फिलाल 28% का है तो यह काफी अजाफा हो सकता है Jio में मगर Vodafone Idea पर अभी भी HSBC की reduce की rating बरकरार है 7 रुपे का उनका लक्ष है और reduce rating इनकी इस वज़े से है क्योंकि इस तर पर भी उन्हें Vodafone Idea के valuation महंगे लगते है और जो उनका कर्ज है जो बकाया है वो बहुत की संभावना Vodafone Idea पर बढ़ जाती है लिहाजा उन्होंने अपनी इस reduce rating को बरकरा रखा है 7 रुपे के लगशे के लिए तो इस पूरी brokerage commentary में भारती एटल को एक upgrade मिला है लेकिन Jio broadband की opportunity का फायदा उठाने के लिए सबसे बहतर तरीके से प्लेस्ट है Jio's in fact सबसे बहतर प्लेस्ट है अचिस BC की ये राय आती हुई of course भारती एटल पर भी 1950 का target आए शुक्रिया हॉर्मास इस update के लिए अमर अब समझने वाली बात ये है कि कितना ये पूरा प्लेस टॉक में इस समय factored in है भारती एटल का stock अगर आप गौर करें year to date एक अच्छे खासे action दिखा चुका है आप reliance के लिए वो नहीं कह सकते क्योंकि ये सारा business साथ में जुड़ा हुआ है O2C भी है, oil and gas भी है, retail भी है तो हम not sure वो SOTPY सिरफ Gio किस तरह से perform कर रहा है लेकिन एक चीज़ जरूर हुई है Gio ने अब तक का बहुत ही तगड़ा आर्पू दिखाया इस quarter में हम सब जानते हैं भारती का आर्पू 200 के उपर है 211 to be precise और Vodafone के आर्पू से कोई मतलब नहीं है क्योंकि वो company खुदी crisis में है तो अगर एक decision लेना हो कि आप टेलिकॉम में भारती पर बैठ करें या फिर Gio पर बैठ करें जहां पर hopefully वो value unlocking होती हुए दिखाये देगी और इस entity की listing होगी जादा बहतर और जादा rewarding trade क्या रहेगा तो definitely Gio और भारती प्लेस और जिस तरह कि आर्पू की भी बात वो रही है तो definitely we also expect that this ARPU is going to increase by maybe 15-20% over a period of time having said that उसका एक immediate advantage तो भारती अटल को मिलेगा Gio is also very well placed as to capture the advantage लेकिन मैं भारती अटल पे जो है वो निवीश करने की सला दूंगा for the simple reason is की भारती अटल has also been has seen many ups and downs in this entire telecom space and it has been very consistent in performance जैसे पर एपने वोड़ाफर आइडिया की बात की तो they are in very serious trouble in terms of their debt management and debt issue तो भारती अटल को जरूर आज़र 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 टेलिकॉम के रूप में देखा जा सकता है we have been bullish in भारती अटल for quite quite long and we continue to be bullish in this जाएर आज़र आज़र